अब क्लास यूगे जी मैंने आपको last class में आपको पढ़ाया था what comes before what comes after what comes between यानि पहले वाला नमबर बाद वाला नमबर और बीच वाला नमबर लिखने को बताया था लेकिन मैंने आपको वो two digits के बताया थे जैना below to hundred बताया थे यानि 100 से छोटे नमबर के पहले और बाद व अब इसको बताना कैसे है, आप ध्यान से देखें, अगर आपका counting number अच्छा है, तो आप directly लिख सकते हैं, otherwise आपको before लिखने के लिए 1 minus करना है, और आपको लिख देना है, चलिए, तो मैं दोनों तरीका से बता जता हूँ, 144 जब हम लिखते हैं, तो उसके ठीक पहले क्या लि है, तो before लिखने के लिए, किसी भी number का before लिखना है, आप क्या करेंगे, 1 minus कर देंगे, जैसे मैं देख लाता हूँ, आपको यह, ठीके, अच्छा है, यह कैडी वाला होगा, मैं कैडी वाला हटा दे रहा हूँ, आपको easy होगा, यह 6 कर लिए, ठीके, जैसे माल लिजे, यह 256 ठीके, इसके before क्या होगा, तो इसके before के लिए, मैंने क्या बता है, before लिखना है, तो 1 minus कर लेंगे, अगर आपका counting number अच्छा है, तो आप directly लिख सकते हैं, count कर के लिख सकते हैं, ठीके, तो 256 क्या होगा, तो इसके लिए मैं यहाँ देख राफ करके बताता हूँ, क्या कहा हो मैं before लिखने के लिए 1 minus करेंगे, इसका before लिखना है, तो इसी में से 1 हम लोग क्या करेंगे, minus कर देंगे, तो 256 में से 1 क्या करेंगे, minus कर देंगे, 6 में से 1 जाए, कितना होगा, 5 होगा, फिर 5 का 5 हो जाएगा, और 2 का 2 हो जाएगा, ठीके, कितना आया, 255, इसी तरह बनेग इसको आपको बनाने ने ठीक है यह रॉप किया था मैंने इसको आप स्भी समझने के लिए करेंगे अगर आपको रॉप करना है अलग पेज़़े करेंगे और यह बनाने यह दो इसके बाद मैं आपको आप्टर का वीडियो करूंगा ओके थाइंक यू